असलाम लेकूम वीवर्स आज हम बना रहे हैं चिकन और आलू का सालन तो चलते हैं रेसिपी की तरफ यहां पर हमने ओल लिया है हाफ कप और यह को अच्छा सा गरम होने देंगे जब ओल गरम हो जाएगा तो हम इसमें शामिल करेंगे प्यास दो नॉर्मल साइज की प्यास को हम ब्राउन कर लेंगे हलका सा इसका कलर आज़े गुर्डन ब्राउन सा यह हमारी प्यास का कलर आचुका है अब हम इसमें शामिल करेंगे जींजर गालिक पेस्ट अब इसको इसमें इच्छी तरह फ्राई कर लेंगे फ्राई करने के बाद हम इसमें शामिल करेंगे चिकन हाफ केजी चिकन को हम इसके साथ अच्छा सा फ्राई कर लेंगे इसका चिकन का कलर गुल्डन ब्राम सा आज़ेंगे इसको इसके साथ अच्छी तरह अच्छी तरह की भूनाई कर लेंगे हमारी चिकन फ्राइब हो रही है कि यह हमारी चिकन का गॉर्डण सा कलर आ चुका है कि अब हम इसमें शामिल करेंगे ग्रीन चिली फोर अदद कि अब इसके साथ थोड़ा सा और इसको कुक काट लेंगे कि अब हम शामिल करेंगे नमक वन टेबिल स्पून अब हम शामिल करेंगे वन टेबिल स्पून रड़ मिर्ची अब हम शामिल करेंगे वन टेबिल स्पून गरम मसाला पावडर अब हम इसों सब्सक्राइब इसके साथ मिक्स कर लेंगे इसके साथ ना इसके साथ मिक्स कर लेंगे ठोड़ा सा पानी के साथ मजीड फोड़ा से ओर कुक कर लेंगे यह देखे is थोड़ी देर होचुकी है इसमी शामील करेंगे टेमार्टर पर नार्मल सैज़ के आथ के साथ इसको अच्छी तरह कुक कर लेंगे चिकन अच्छी तरह अंगल जाए और टिमाटर भी बिल्कुल मैं शो जाए यह देखें आफ्टर फाइफ मिनेट हमने पांच मिनेट इसको कुक किया था यह देखें हमारा इतना प्यारा सा यह मसाला बनके त्यार हो चुका है चिकन भी हमारी गल चुकी है अब हम इसमें शामिल करेंगे आलू तीन नॉर्मल साइज के आलू के साथ इसको थोड़ा सा और फ्राई कर लेंगे यह हमारे आलू देखें इसके साथ अच्छी तरह फ्राई हो रहे हैं अब हम इसमें शामिल करेंगे पानी एक कप आपको जित्ता भी शोर्बा पसंद हो आप उसे साब से डाल सकते हैं अब हम इसको हमने इसको दस मिनट के लिए कुप किया है दस मिनट हो चुके हैं यह देखें हमारा सालन अच्छा सा बन के तयार हो चुका है अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो मेरी चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें कि अगर आपको डिश आउट करके दिखाते हैं यह हमारा फाइनल लुक कि अगर आपको घप whenever i के दीए अगर आपको अगरे हो जापको जाए नोग Rabbit किरो इंग पाइक करेंगा particular झार आपको कि वीए उक्राइक की दो कि देए नॉग हमाराग का जाव दो आफको